हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम लोग करेंगे एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसके लिए बहुत सारे बच्चों को यही समझ नहीं आ रहा कि इसमें पढ़ना क्या है। तो आज हम लोग करेंगे Mathematical Reasoning। अभी तक आप लोगों ने जितने भी एग्जाम दिए हैं, या तो आप लोगों ने रीजनिंग पढ़ी है, या तो आप लोगों ने मैथमेटिक्स पढ़ा है, या जिसे हम बेसिक क्वांट कहते हैं, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड कहते हैं, न्यूमेरिकल एबिलिटी, बहुत सारे नामों से जाना है। लेकिन एक आपका टॉपिक है Mathematical Reasoning जिसमें बच्चों को डाउट है कि हमें पढ़ना क्या है। तो आज हम लोग यहाँ पे इसको पढ़ेंगे, मैराथन लेक्चर होगा। मैं आपको इसी लेक्चर में जितने भी टाइप्स के क्वेश्चंस बन सकते हैं वो सब डिस्कस करेंगे। क्वेश्चंस को करना किस तरीके से है, गलती क्या होती है, सारा यहाँ पे एक सिंगल लेक्चर में करने की कोशिश करेंगे। जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। और अगर ये वीडियो पसंद आती है तो आप इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं और इसे लाइक भी कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये आप लोगों का जो Finance Sub Inspector है उसका एक टॉपिक है जिसमें मैंने आप लोगों को कहा था कि मैं ये टॉपिक आपको करवा दूंगा और कोशिश ये करेंगे कि आप 20 में से 20 नंबर लेके आएगा हर एक बच्चा इस पेपर में। तो मैक्सिमम टॉपिक हम लोगों ने इसके कवर कर लिए हैं। साथ ही साथ हमें रिक्वेस्ट आ रही थी बहुत सारे बच्चों की कि एक कंपाइल अगर हम इन्हें कोर्स दे दें जिसमें एक ही जगह पे इनको पीडीएफ, वीडियो, सब Mock Test एक ही जगह मिल जाए, तो आप लोगों को TRIPLE S की ऐप पे ये पूरा मिल जाएगा। साथ ही साथ जो अभी नवरात्रि खत्म हुई है तो उसका जो लास्ट डे ऑफर था उसको भी हम लोगों ने एक्सटेंड कर दिया है, तो आप लोग अगर इसको लेना चाहते हैं तो आप लोग ले सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। साथ ही साथ जो आपका एग्जाम है stock assistant, veterinary pharmacist, wildlife guard, social forestry worker, इसका भी एक प्रॉपर कोर्स सेम इसी की तरह आप लोगों के सामने अवेलेबल है, जिसका पहला Mock Test का एनालिसिस वीडियो आज शाम को आप लोगों को मिल जाएगा। और जो बच्चे Junior Assistant की तैयारी कर रहे हैं आप लोगों के लिए भी ये चीजें हैं। साथ ही साथ जल्दी में अब क्लास शुरू करेंगे। इलेक्शन असिस्टेंट और पटवारी के लिए जो बच्चे रिक्वेस्ट कर रहे हैं आप लोगों के लिए भी जल्दी ही हम लोग क्लासेस शुरू कर देंगे। साथ ही साथ आप लोग अगर आना चाहते हैं हमारी लाइब्रेरी में तो आप लोग आ सकते हैं। ये जम्मू में परेड ग्राउंड के अपोजिट आप लोगों को मिल जाएगी। तो इस नंबर पे अगर आपको कोई भी क्वेरी है लाइब्रेरी के रिलेटेड तो आप कर सकते हैं। आप सबका मोस्ट welcome. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को, काफी इंपॉर्टेंट होगी। सबसे पहले देखो, Mathematical Reasoning करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि Mathematical Reasoning होती क्या है। तो देखो, एक इसमें अभी तक आप लोगों को समझ आ चुका होगा, ये होता है आपका मैथ प्लस रीजनिंग। अब यहाँ पे चीजें क्या है वो समझेंगे। देखो, सबसे पहली चीज क्या होती है, कोई भी Mathematical Reasoning की प्रॉब्लम को अगर हमें सॉल्व करना होता है ना, तो यहाँ पे दो चीजें यूज होती है। पहला, आप लोगों ने जो मैथ में अरिथमेटिक पढ़ा होता है वो, साथ ही साथ आपको जो बेसिक रीजनिंग है इसमें, यानी कि बेसिक मैथमेटिक्स के आपको नॉलेज होनी चाहिए। बेसिक आप लोगों को पता होना चाहिए कंसेप्ट की परसेंटेज कैसे निकालते हैं या फिर आप लोग कैसे चीजों को करते हैं, ये एक बेसिक कंसेप्ट में आती है। लेकिन साथ ही साथ रीजनिंग जब यहाँ पे ऐड हो जाता है तो यहाँ पे कोशिश की जाती है इन क्वेश्चंस को ट्रिकी बनाने की। सीधा क्वेश्चंस पे चलेंगे, क्वेश्चंस को एक एक को सॉल्व करेंगे। अब एक एग्जांपल मैं आपको दे देता हूँ। जैसे मान लीजिए आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है पेपर में कि 15 एग्स की कॉस्ट है आपकी सेवेंटी फाइव रुपीज, ठीक है। आपसे पूछ लिया जाएगा कि बताओ भाई चार डजन की क्या है। अब यहाँ पे ये Mathematical Reasoning का क्वेश्चन बनता है। अब क्या Mathematical Reasoning का क्वेश्चन है? क्वेश्चन बेसिक मैथ का है, लेकिन अब जिस लोगों को पता है कि हाँ भाई डजन में बारह होते हैं, आपसे पूछा गया है अड़तालीस अंडों की कीमत निकालो, तो आप इसको आसानी कर से के साथ कर सकते हैं। अब जिसको प-, जिसको पता ही नहीं डेली लाइफ में डजन कितने होते हैं, उनके लिए मुश्किल बनती है। अब जैसे एक और आपको एग्जांपल मैं यहाँ पे पहले डायरेक्ट क्वेश्चन पे जाने से पहले बता देता हूँ। आप लोगों ने बहुत बार अगर ये क्वेश्चन देखा होगा या नहीं तो आप लोगों ने को आइडिया होगा, डियर या फिर हम मान लेते हैं पीकॉक। पेपर में क्वेश्चन दिया जाता है कि मान लो हम लोगों ने एक जंगल है या एक जू है, वहां पे हम लोगों ने काउंट किए, टोटल हेड थे वहां पे अस्सी और टोटल नंबर ऑफ लेग्स थी वहां पे दो सौ। ये मैं सिर्फ समझाने के लिए आपको बता रहा हूं। आपसे पूछ लिया जाएगा बताओ भाई पीकॉक कितने थे। अब आपको अगर पता है कि आ, अगर हिरन की टांगे कितनी है वो चार होती हैं, पीकॉक की कितनी होती है दो होती हैं। ये अगर आपको बेसिक चीजें पता है तो आप इसको निकाल सकते हैं। निकालने का भी एक तरीका है, वो हम लोग आगे क्वेश्चंस के साथ डिस्कस करेंगे। और किस तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं मैं यहाँ पे आपको एक आइडिया दे देता हूँ। मान लीजिए आप लोगों को पेपर में पूछा जाता है, जैसे हम लोग पेपर देने गए हैं, मान लीजिए JKSSB का पेपर देने के लिए हम लोग पेपर के लिए अपियर किए हैं। कोई बच्चा कहेगा कि उसमें आ, सही क्वेश्चन का प्लस वन था और गलत का जीरो पॉइंट टू फाइव नेगेटिव में था। एक बच्चा है उसके नाइन्टी मार्क्स आए हैं, उसने आ, कितने क्वेश्चन सही किए हैं कितने क्वेश्चन गलत किए हैं, इस तरीके से बनता है। बताओ टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने होंगे सारे अटेम्प्ट किए तो, तो ये एक कंसेप्ट बनता है यहाँ पे, ठीक है। ये सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे था, अब आपको और चीजें क्लियर होंगी जब हम लोग एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों को दो, पांच दस सेकंड का टाइम मैं देता हूँ, वीडियो को पॉज कर देना, इस क्वेश्चन को सॉल्व करना, फिर हम इस पर बात करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन क्या है आपके सामने है और नाइंटी परसेंट बच्चे इसको गलत करेंगे। मैं यहाँ पे वीडियो शुरू करने से पहले ही आपको बता दूं, ये है आपके लिए Mathematical Reasoning. क्या लिखा गया है, डेविड ने डिवाइड किया है सेवेंटी एट को by half and add eleven, what number he gets at the end. Basic question है। आप लोग क्या, मैं हूं अगर कोई भी हो, पेपर में देखेगा अच्छा सेवेंटी एट को हाफ किया थर्टी नाइन, याना ऐड किया पचास, ये क्या क्वेश्चन था बेसिक सा। आपको बता दूं ये क्वेश्चन का आंसर ये गलत होगा। ध्यान से अब यहाँ पे ध्यान से देखना, ध्यान से पढ़ना, बोला क्या गया है फिर इसको करना। क्या लिखा गया है अब हम इसको करेंगे यहाँ पे Mathematical Reasoning जो आप लोग कह रहे हैं या जिन बच्चों को एक डाउट होता है, कल को मान लो पेपर में ऐसे ही क्वेश्चन आएगा, आप लोगों को अब चीजें पता चल जाएगी। क्या लिखा गया है, सेवेंटी एट को डिवाइड किया गया है हाफ के साथ, पहला पॉइंट।
हाफ क्या होता है? हाफ होता है वन बाई टू। अब अगर आप लोगों ने बेसिक मैथ पढ़ा है तो इसको हम लोग कैसे लिखते हैं, इसको हम लोग लिखेंगे इस तरीके से। डिनोमिनेटर जो है ये ऊपर चले जाएगा, ये क्या आ जाएगा आपका आठ दो सोलह, और ये आपका यहाँ पे आ जाएगा। बेसिक क्वेश्चन है ये, अगर आप लोगों को ये थोड़ा सा भी आप लोगों ने इसको पढ़ा है तो आप इसको आंसर कर लेंगे। 156 ये हो जाएगा, प्लस कर देना यहाँ पे ग्यारह, ये क्या आ जाएगा आंसर 167। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। पेपर में आएगा, बहुत सारे बच्चे पेपर के बाद शो डाल देंगे, बहुत इजी पेपर था, इससे इजी पेपर तो हो ही नहीं सकता था, ये क्या क्वेश्चंस पूछे गए फिर, लेकिन जब आंसर की आती है तब पता चलता है कि अच्छा ये चीजें थी। तो I hope आपको पहला एग्जाम्पल से समझ आ गया होगा क्या होता है। मैक्सिमम क्वेश्चन कोशिश की जाती है कि ट्रिकी क्वेश्चंस बना दिए जाएं या बच्चा कंफ्यूज हो जाए, लेकिन आज सारे कंसेप्ट यहाँ पे हम लोग क्लियर कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब यहाँ पे क्या पूछा गया है, sum of all three digit numbers which are formed by the digit 1, 2 and 3 without repetition of the digits. ध्यान से पढ़ो क्या पूछा गया है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका दिमाग भी चलेगा, यहाँ पे आपको मैथ भी आना चाहिए। अब क्या पूछा गया है, three digit number. Three digit number की अगर हम बात करें मैक्सिमम क्या होता है 999। अब बोला क्या गया है, 1, 2 और 3 के साथ हमें बनाने हैं बिना रिपीट किए हुए। बिना रिपीट किए हुए मतलब जैसे 3 3 3 नहीं होगा, 2 2 2 नहीं होगा। अब इसको सिंपल शुरू कर देते हैं। क्या पूछा गया है, मान लीजिए 1 2 3, ठीक है, यहाँ पे 2 कर दो, यहाँ पे 3 कर दो, यहाँ पे आप लोग कर दो 1 3, यहाँ पे आप कर दो 1 2। अब 312 बनाया तो 321 भी हो सकता है, 123 बनाया तो 132 भी हो सकता है, 213 बनाया तो 231 भी हो सकता है। टोटल कितने बने यहाँ पे हमारे, 1 2 3 4 5 6। अब इसका टोटल कर दो, 2 1 3 4 5 6, 6 और 6 12। ऑप्शन में कहीं पे दिख रहा है 1 दिख रहा है, 1332 आंसर। टोटल कर लेना, यही होगा। समझ आया? यहाँ पे ये चीजें होती है Mathematical Reasoning की अगर मैं बात करूं, Mathematical Reasoning बहुत इजी क्वेश्चंस होते हैं, थोड़ा सा इसमें आपको सोचना ज्यादा पड़ेगा, आंसर आ जाएंगे। नेक्स्ट पे आते हैं। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा। 12 ईयर का समी जो है वो 3 टाइम है अप, अपने भाई से एज में। भाई का नाम क्या है, विनय, ठीक है। अब पूछा गया है how old will Sami will be when he is twice old as Vinay. अब क्या पूछा गया है ध्यान से पढ़ो, फिर आपको हो जाएगा, ठीक है। समी की एज हमें गिवन है, क्या लिखी है यहाँ पे, समी की एज कितनी लिखी है यहाँ पे, 12 साल। क्या लिखा गया है, ये कितना अपने भाई से, विनय से 3 टाइम्स है। तो यहाँ पे अगर मैं इसको सिंपल करूं क्या होगी विनय की एज, विनय की एज हो गई यहाँ पे 4 साल।
ठीक है, पहली चीज आप लोगों को समझ आई। अब पूछा क्या गया है यहाँ पे, तो इस क्वेश्चन को भी देखो। अब how old will Sami be when he is twice as old as Vinay. अब क्वेश्चन क्या पूछा गया है, ध्यान से पढ़ो। ट्वाइस ओल्ड पूछा गया है तो उसकी एज कितनी होगी। अब यहाँ पे क्वेश्चंस को क्या होता है, कई बार ना हम ऑप्शंस के साथ भी कर सकते हैं। मैं आपको एक हिंट समझाता हूँ। अब जिन बच्चों को ये नहीं समझ आया कि मैंने चार कैसे लिख दिया, तो मान लीजिए विनय की एज जो थी वो एक्स थी, समी की एज क्या थी यहाँ पे बारह है और लिखा गया गया है क्या है थ्री टाइम्स, तो थ्री एक्स बारह के बराबर एक्स क्या हो गया, एक्स हो गया बारह बाई तीन। अगर जो कई बच्चे हैं जिनका मैथ थोड़ा वीक है तो यहाँ पे हो गया। अब पूछा गया गया है, अब ऑप्शनल अप्रोच के साथ जाते हैं। देखो समी की पूछा गया है एज क्या होगी जब वो विनय की एज से ट्वाइस हो। मान लो अगर मैं एक ऑप्शन लेता हूँ यहाँ पे चौदह साल, ठीक है, कितने साल एज बढ़ी दो, इसकी भी एज बढ़ा दो दो साल, कितनी होगी चार और दो छह। क्या ये डबल है? नहीं। नेक्स्ट ऑप्शन ले लो, क्या है यहाँ पे, नेक्स्ट ऑप्शन क्या है यहाँ पे सोलह साल, कितनी एज बढ़ेगी चार साल, इसकी एज बढ़ा दो कितनी, चार साल बढ़ा दी, क्या होगी आठ, आठ का डबल होता है सोलह, आंसर आ गया सोलह साल। Mathematical Reasoning में ऑप्शनल अप्रोच बहुत हेल्प करेगा। हाँ, एक चीज मैंने आप लोगों को बार बार सिखाई है, पेपर में अगर आपको लॉजिक स्ट्राइक नहीं करता आप उसको उस समय स्किप कर देना, लेकिन बाद में अटेम्प्ट करना, ये सारे लॉजिक अपने आप आपको स्ट्राइक कर जाएंगे। ठीक है, बेसिक क्वेश्चंस थे लेकिन इस तरीके से करना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन काफी अच्छा है, काफी इजी भी है, अब थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना, इसका आंसर आप लोग खुद करेंगे। A man climbing up a wall of 24 metre high, मान लीजिए एक वॉल है जो कि 24 मीटर हाई है, यानी कि 24 मीटर उसकी हाइट है। वो क्या करता है, 6 मीटर एक दिन में जंप करता है। मान लो यहां पे उसने जंप किया, कितना उसने जंप किया 16 मीटर, और स्लिप बैक कर दिया, जैसे कि किसी ने उछल के पकड़ने की कोशिश की और कितना नीचे आ गया 3.40 सेंटीमीटर। ठीक है, अब इन्होंने पूछा how far had the man reached on that day. अब क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, क्वेश्चन देखो बहुत सिंपल है, ध्यान से पढ़ोगे तो इसका आंसर आप लोग आसानी से कर दोगे। इसमें कुछ भी ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। क्या लिखा गया है, एक वॉल है जो 24 मीटर हाइट की है, एक इंसान है वो जंप करता है, कोशिश करता है कि जंप करने की, जंप करता है यहाँ पे थोड़ा सा स्लिप हो जाता है। यहाँ पे पूछा गया है कि कितना वो यहाँ से गया। बहुत बेसिक है, 16 माइनस तीन पॉइंट चार। जरूरी नहीं है हर क्वेश्चन में आपका कोई एक हार्ड एंड फास्ट रूल यहाँ पे अप्लाई हो। I hope आपको ये पॉइंट भी समझ आ गया हो। कई बार हमारे यहाँ पे क्या होता है, बच्चे ना इस तरीके के क्वेश्चंस देखते हैं, उसमें इतना दिमाग लगाते हैं, इतना ज्यादा दिमाग चलाते हैं कि क्वेश्चन बेसिक को भी गलत कर देते हैं। जैसे क्वेश्चन यहाँ पे ये था, बेसिक था। इस क्वेश्चन को क्या होता है, इस क्वेश्चन में बच्चा क्या करता है, हाँ डिवाइडेड बाय हाफ किया सेवेंटी एट को थर्टी नाइन आया, या ना आइडिया पचास, जल्दबाजी में कर देगा। आराम से पढ़ना है क्वेश्चंस को, क्वेश्चंस में ही। अब यहाँ पे जरूरी नहीं है कि हम लोग ज्यादा दिमाग लगाएं। बोला क्या गया है, दिन में जंप करता है इतना और शाम तक वो स्लिप कर देता है इवनिंग में। इतना डेटा गिवन था, माइनस कर दो, आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन काफी अच्छा है, आ, ये आप लोगों को, को देखने को मिल सकता है। दो हॉर्सेज हैं ए एंड बी, वो भागते हैं किस स्पीड में, थ्री इस टू टू के रेशियो में। पहले लैप में, during the second lap the ratio differs by four is to seven, और थर्ड लैप में रेशियो क्या हो जाती है, एट इस टू नाइन। अब पूछा क्या गया है कि इसमें रेशियो का जो यहाँ पे पूछा गया है कि what is the difference in ratio of speed all together between the two horses. अब देखो यहाँ पे अगर आप लोगों ने रेशियो के क्वेश्चंस को पढ़ा है ना, रेशियो प्रोपोर्शन को, तो आप लोग आंसर करेंगे बहुत लॉजिक लगा के, बहुत सारे सॉल्व करके, अच्छा थ्री इस टू टू है। इसके बहुत सारे तरीके होते हैं करने के, मैं आपको एक सिंपल बता देता हूँ। ऐसे भी हम इसको निकाल सकते हैं। अब पूछा क्या गया है, डिफरेंस इन रेशियो। पहला ये देखो वर्ड, रेशियो का डिफरेंस पूछा गया है, सिर्फ रेशियो का डिफरेंस पूछा गया है यहाँ पे, और कोई चीज नहीं पूछी गई, ठीक है। अब करने के बहुत सारे तरीके हैं। पहली चीज मैं आपको मान लेता हूं, कई बार ना रेशियो को जरूरी नहीं है हम लोग रेशियो की तरह करें ट्रीट। मान लो एक हॉर्स है ए, एक हॉर्स है आपका बी। ए हॉर्स भाग रहा है आपका तीन किलोमीटर पहले राउंड में, बी भाग रहा है आपका दो किलोमीटर, ठीक है। मान लो दूसरे राउंड में लैप में उसने कितना भागा, चार किलोमीटर भाग दिया। कहीं पे ये लिखा नहीं है, लेकिन चार और सात किलोमीटर का रेशियो भी सेम होगा। तीसरे राउंड में ये भाग गया आठ किलोमीटर और ये भाग गया आपका नौ किलोमीटर। टोटल करो कितना हुआ इसका, आठ चार बारह तीन, पंद्रह किलोमीटर भागा ए, नौ सात सोलह दो, अठारह किलोमीटर भागा ये। सिंपल। अब मैंने किलोमीटर लिए थे, आपकी मर्जी है लेना लो नहीं लो। डिफरेंस पूछा गया है रेशियो का, यही रेशियो है, और इसको सिंपल अठारह माइनस पांच कर दोगे आंसर आ जाएगा तीन। अगर समझने में मुश्किल हो रही है आप लोग आराम से कमेंट बॉक्स में लिख देना। बेसिक लॉजिक्स है, ज्यादा इसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं होती, लेकिन हाँ जो ट्रिकी बनते हैं वो मैं आपको बता दूंगा। अब देखो यहाँ पे क्या है, आपको एक बुक दी गई है 1089 पेजेस की और पूछा गया है कि इसमें कितने ऑड नंबर के पेजेस होंगे। अब यहाँ पे ये जो क्वेश्चंस बनते हैं ना, कोई स्पेसिफिक टॉपिक नहीं होता मैथ मैथ में कि जिसमें ये क्वेश्चन बनते हैं। जैसे आप लोग देखते हैं एवरेज होता है, रेशियो होता है, परसेंटेज होते हैं, जो मैथ के टॉपिक्स है, ये टॉपिक जो अगर आपको पेपर में दिखते हैं ना, ये Mathematical Reasoning के होते हैं। अब पूछा क्या गया है यहाँ पे, पहले देखो ऑड नंबर पेजेस पूछे गए हैं एक बुक में जो टोटल 1089 पेजेस हैं, जिसमें अब कितने ऑड नंबर पेजेस होंगे। अब यहाँ पे क्या है, एक सिंपल सा फॉर्मूला है, आप इस फॉर्मूला को बेशक नोट कर लेना। ऑड नंबर के लिए आप लोगों को काफी आ, हो जाएगी। अगर हमें पूछा जाए क्या होता है, total number of pages plus one upon two.
सिंपल सा इसका लॉजिक है, सिंपल सा इसका फॉर्मूला है, आप लोग इसको करना, आपको आंसर आ जाएगा वन जीरो नाइन जीरो यहाँ पे हो जाएगा, डिवाइडेड बाय टू कर लेना, आंसर आ जाएगा फाइव फोर्टी फाइव। ठीक है, अब यहाँ पे आ जाओ। अब देखो ये क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ, ये मेरे साथ हुआ था, ये मुझे एसएससी के पेपर में पूछा गया था, एसएससी सीजीएल में क्वेश्चन आया था। लेकिन अब क्या है यहाँ पे आपको मैं बताऊंगा। देखो लिखा क्या गया है, और एक शेफर्ड के पास सेवनटीन शीप है, ऑल बट नाइन डाइड। क्वेश्चन में पूछा गया है कि उसके पास कितनी बची। बेसिक ध्यान से पढ़ो, मैं अब आपको बताता हूँ हुआ क्या। एसएससी में ना इंग्लिश के साथ साथ में हिंदी भी लिखी होती है, तो ये क्वेश्चन जब मैंने पहली बार देखा मुझे समझ नहीं आया, मेरे को लगा आ, सारी में से नौ मर गई हैं तो आंसर तो यहाँ पे सत्रह माइनस नौ करके आठ लिख देंगे, बट मैंने हिंदी को पढ़ा, उसमें लिखा हुआ था एक चिराग के पास सत्रह भेड़ है जिसमें से नौ के अलावा सब मर गई हैं। तो यहाँ पे ऑल बट नाइन नाइट का डाइड का मतलब होता है ऑल एक्सेप्ट नाइन डाइड। ठीक है, ये अगर आपको बाई चांस पेपर में दिखता है तो इसको ध्यान रखना। अब अगर पेपर में कभी इस तरीके का क्वेश्चन आएगा तो, तो आप आंसर कर ही लेंगे। तो ये है, मतलब सब मर गई नो के अलावा, तो आंसर है नो। ये ये है आपकी Mathematical Reasoning, ठीक है, जिसमें मैथमेटिक्स के चीजें होंगी, बट आपको बस डेली लाइफ में जो चीजें होती है ना, ये जो सिंपल लैंग्वेज में घुमाने की कोशिश की जाती है। नेक्स्ट पे आते हैं, ये क्वेश्चन काफी अच्छा है। एक आदमी है, उसको कहा गया है कि उसको एक रुपया मिलेगा for shooting at the target and if he misses then he has to give one rupee, if he gets thirty rupees for one hundred chances. अब क्या क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ो। अब यहाँ पे क्या है, एग्जाम में ना कई बार वर्डिंग चेंज हो जाती है। एग्जाम में क्या मिलता है आपको देखने को कि एक आदमी है, उसको बोला कि सही क्वेश्चन करने पे उसको एक मार्क मिलेगा, गलत करने पे उसको नेगेटिव वन मार्क हो गया। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन थे, उसके मार्क्स आए थर्टी। आपको बताना है कितने सही कितने गलत। देखो सिंपल फॉर्मूला हर एक याद रखने की जरूरत नहीं होती, मैं आपको बिल्कुल बेसिक से करवाऊंगा क्योंकि हमारे पास टाइम बहुत होता है पेपर में। अब इसको करने का अप्रोच क्या है मैं आपको पहले वो बताता हूँ। मान लो कि उसने जो करेक्ट करे हैं या जो उसके हिट किए हैं टारगेट को, ठीक है, या फिर मान लीजिए यहां पे और सिंपल करता हूं, जो उसके टारगेट मिस हुए हैं उसको मैंने मान लिया भाई एक्स थे, ठीक है। अब अगर यहां पे हमें पूछा हो कि हिट कितने किए, फिर टोटल चांसेस कितने मिले थे, टोटल चांसेस थे हंड्रेड, तो मिस हिट कितने किए, हिट किए हंड्रेड माइनस एक्स, ठीक है। अब एक सही होने पे कितना था, एक रुपया, गलत होने पे कितना था, एक रुपया, टोटल करेंगे तो क्या आएगा, तीस रुपए। अब क्या करना है हमें यहाँ पे, सिंपल सी अप्रोच है, मान लीजिए पहला क्या हुआ, हिट करने पे उसको कितना मिला, हंड्रेड माइनस एक्स माइनस, अब जो उसके मिस होंगे उसके भी तो कटेंगे, क्या हुआ एक्स, कितना होगा जो हमें मिला है, कितने रुपए, तीस रुपए। समझ आया? ये पैसे वो थे जो उसने हिट करके कमाए, ये पैसे वो थे जो उसने मिस करके कमाए, टोटल कितना बचा, तीस रुपए। अगर सारे हिट कर लेता तो सौ रुपए मिलते। अब करना क्या है, hundred minus x minus x is equal to thirty, hundred minus same sign है तो ऐड हो जाएगा, क्या हुआ थर्टी, इसको वहां ले जाओ, इसको वहां ले जाओ, क्या आएगा seventy is equal to two x, और एक्स यहाँ पे आपका आ जाएगा क्या थर्टी फाइव। अब एक चीज और, अब क्या पूछा गया है यहाँ पे, how many chances did he miss. Miss को हम लोगों ने क्या रखा था एक्स, तो आंसर आ गया पैंतीस। अगर पूछा होता कि कितने उसने हिट किए तो तब आंसर क्या होता हंड्रेड माइनस थर्टी फाइव। बहुत सारे बच्चे ना क्वेश्चन निकालने के बाद भी गलत कर देते हैं पेपर में जल्दबाजी में, वो ये नहीं देखते कि पूछा क्या गया, एक्स निकाल दिया, एक्स आ गया पैंतीस, तभी मैंने यहाँ पे मिस को लिखा एक्स काट के। तो आप लोग कोशिश ये करना कि जो भी आपको पूछा जाए उसको एक्स एज्यूम कर लेना ताकि ये गलती ना हो। नेक्स्ट पे चलते हैं, चलो आ जाओ यहाँ पे। देखो अब ये क्वेश्चन भी क्या है, सेम उसी तरीके से है। दस बाईसाइकिल्स हैं और ट्राईसाइकिल्स हैं, टोटल हमें बोला गया है दस है बाईसाइकिल्स प्लस ट्राईसाइकिल्स, जिसमें बोला गया है टोटल नंबर ऑफ व्हील्स कितने हैं चौबीस। अब पूछा गया है कितने ट्राईसाइकिल्स वहां थे। ये सेम वही क्वेश्चन जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया पीकॉक और डियर वाला। अब देखो हमें पता है कि बाईसाइकिल्स के कितने टायर होते हैं, बाईसाइकिल के टायर होते हैं दो, और ट्राईसाइकिल के कितने टायर होते हैं, ट्राईसाइकिल के टायर होते हैं तीन। ठीक है, बेसिक सा कंसेप्ट है यहाँ पे, कुछ यहाँ पे हमें ज्यादा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं करना। अब हमसे क्या पूछा गया है, ट्राईसाइकिल्स पूछी गई है कितनी है। तो अब आ जाओ यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ करने का तरीका। मैंने क्या बोला, जो हमसे पूछा है उसको हम लोग क्या मान लेंगे, ट्राईसाइकिल्स हैं हमारे पास एक्स और बाईसाइकिल्स हैं हमारे पास कितनी, आ, दस माइनस एक्स। दस माइनस एक्स क्यों लिखा, क्योंकि दोनों का सम क्या था दस। इतना समझ आया यहाँ पे आप लोगों को। अब यहां पे बात करते हैं कि टोटल व्हील्स कितने हैं, चौबीस। अब यहां पे ट्राईसाइकिल कितनी है, एक्स। व्हील कितने होंगे, मैंने आपको बताया ट्राईसाइकिल में कितने व्हील होते हैं तीन, बाईसाइकिल में कितने होते हैं दो। टोटल इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितने व्हील्स होंगे, वो होगा थ्री इंटू एक्स प्लस, अब प्लस करेंगे क्योंकि टोटल व्हील गिवन है, बाईसाइकिल में कितने होते हैं दो, दस माइनस एक्स कितना हुआ ये, ये हुआ हमारा चौबीस। अब इसको सॉल्व कर देना है, बेसिक है, ज्यादा इसमें चीजें नहीं है।
आंसर आ जाएगा three x minus two x हुआ हमारा एक्स, और चौबीस में से बीस गए, ये आ गया हमारा चार। अब एक्स पूछा गया है, एक्स हम लोगों ने यहाँ पे क्या रखा है, ये बेसिक आंसर डी। ट्राइसाइकिल पूछी है तो कंफ्यूजन नहीं होती यहाँ पे। अब दस माइनस, अगर कभी साइकिल पूछा होगा तो दस में से माइनस कर देना, छह आपका आंसर आ जाएगा, जो कि साइकिल्स का बहुत बेसिक है। हर एक टाइप का क्वेश्चन मैं यहाँ पे आपको करा दूंगा ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो। अब यहाँ पे क्या क्वेश्चन है ये देख लेते हैं एक बार। ये क्वेश्चन आते हैं रेशियो प्रोपोर्शन में, थोड़ा सा मेंटल रीजनिंग बढ़ा गया। अब देखो P is greater than Q by sixty percent and greater than R by thirty percent, ratio पूछी गई है क्यू आर। अब अगर आपने रेशियो प्रोपोर्शन में आपका होल्ड है ना अच्छा, तो आप लोग ये कर लोगे। आप लोगों ने अगर प्रैक्टिस की है, अगर आप लोगों ने हमारे पुराने लेक्चर्स देखे तो आप इसको ऐसे भी कर लोगे, लेकिन ये भी Mathematical Reasoning आता है। रीजन क्यों, अब मैं बताता हूँ। कई बच्चे क्या करते हैं, अच्छा पी जो है बच्चे सोचते हैं वो साठ परसेंट है, ठीक है, किसका, क्यू का। तो सिंपल क्या है यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, जो वर्ड है ना ग्रेटर, अब जैसे ये ग्रेटर देन लिखा गया है, इसका क्या मतलब है, मान लो ये अगर सौ है, क्यू अगर सौ है, तो पी क्या है, पी एक सौ साठ है, तभी साठ परसेंट हुआ ना। परसेंट क्या होता है, परसेंट होता है सौ, वन बाय हंड्रेड, एक परसेंट। अब क्यू को क्या हम लोगों ने लिया, माना हंड्रेड, तो पी क्या आया यहाँ पे एक सौ साठ, लेकिन यहाँ पे क्या लिखा है, आर से वो बड़ा है तीस परसेंट, और पूछा गया कि बताओ भाई क्या रेशो होगी इसकी। अब ये इस तरीके का क्वेश्चन है, अब इसको किस तरीके से करें, देखो सिंपल अप्रोच, सिंपल इसका तरीका। अब हमें दो चीजें दिखी हैं, क्या P क्या है, P है 160 Q के बराबर, 160 परसेंट, परसेंट लिखा है ना 60 परसेंट, समझ आया। अब परसेंट यहां पे मैं और आपको सिंपल करके दिखा देता हूं, अगर आपको लगेगा कि नहीं। P क्या है, ये मैं यहां पे 160 परसेंट ऑफ Q, यही बात हुई। और P के लिए क्या लिखा गया है, P क्या है 130 परसेंट ऑफ R, यही चीज लिखी है ना कि 30 परसेंट बड़ा है P और 60 परसेंट बड़ा है P Q से, 30 परसेंट है R से। सिंपल हो गया यहाँ पे। अब ये मैं आपको बिल्कुल जैसे बचपन में करवाते थे ना, यूजिंग वन एंड टू, ये दोनों सेम है, यानी कि इसका क्या मतलब हुआ, 160 percent of Q is equal to 130 percent of R. पूछा गया गया है ratio of Q and R, यानी कि ये परसेंट परसेंट तो यहां से गए, जीरो जीरो यहां से गए, Q upon are यहां पे आप लिख दो, साठ अपॉन एक मिनट, तेरह अपॉन सोलह आप यहां पे लिख दो।
ठीक है, सिंपल चीज समझ आई तो आप लोग मुझे बताना। क्यू अपॉन आर क्या हो गया, सोलह अपॉन तेरह अपॉन सोलह। ऑप्शंस में देख लेते हैं, ऑप्शंस हमारे यहाँ पे हैं, आपके सामने है और ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट पे आओ। देखो सेम क्वेश्चन, इसको पॉज करके पहले खुद अटेम्प्ट करना, फिर आप लोग इस वीडियो को देखना कि आपका आंसर सही है नहीं। आप पॉज कर दो इस वीडियो को, इसको क्वेश्चन को सॉल्व करना, फिर इसको देखना। तो चलो अब बात करते हैं। एक ग्रुप है जिसमें काउ है और हेन है और पूछा गया है नंबर ऑफ लेग्स दी हैं 14 more than twice the number of heads. देखो सारी गेम यहां पे आती है वर्डिंग की। मान लो हेन है हमारे पास एक्स, ठीक है, पहला पॉइंट, और मान लो काउ है हमारे पास वाई, वाई, ठीक है, दूसरा पॉइंट। अब क्या लिखा गया है यहां पे देखो, अब हेन और काउ हैं और लिखा गया है जो नंबर ऑफ लेग्स हैं वो 14 मोर है than twice the number of heads. पहली चीज, ठीक है, अभी तक हम लोगों ने यहाँ पे चीज देखी। अब बात करेंगे हम लोग यहाँ पे, पहले हम बात कर लेते हैं लेग्स की। मुर्गी की कितनी टांगे होती हैं? दो। गाय की कितनी होती हैं? चार। ठीक है, तो टोटल नंबर ऑफ लेग्स अगर हमें निकालनी हो, टोटल लेग्स कितनी होंगी यहाँ पे, इसको हम करेंगे, ये आ गया आपका twice of x plus four of y. पहली पहली स्टेटमेंट हमने यहां से निकाल दी। दूसरी बात अब हम यहां पे करेंगे कि जो नंबर ऑफ हेड्स हैं, अब देखो हेड तो एक ही होगा, टांगे ज्यादा हो सकती हैं, सर तो एक ही होगा। तो टोटल हेड कितने हुए हमारे पास, हेड हुए हमारे पास एक्स प्लस वाई। इसको मैं थोड़ा यहां पे सॉल्व करता हूं ताकि आपको क्लियर हो जाए। ठीक है, पहले हम लोगों ने टोटल लेग्स निकाल ली। पहले हम लोगों ने क्या अज्यूम किया, काउ को हम लोगों ने मान लिया यहाँ पे क्या है, हेन को हम लोगों ने मान लिया क्या है एक्स, वाई को मान लिया वाई। तो टोटल लेग्स कितनी हुई, हेन की लेग कितनी है दो, वाई काउ की कितनी है चार, तो ये हो गई टोटल लेग्स। ठीक है, अब बात की जाए टोटल हेड की, तो टोटल हेड हमारे को पता है कि भाई हेड तो एक ही होता है, लेकिन अब एक चीज देखो जो मेन यहां पे सॉल्व करोगे, क्या लिखा गया है, 14 more than twice the number of heads, मतलब जो टांगे हैं यानी कि जो लेग्स हैं वो क्या है, 2x plus four y is एक तो ट्वाइस से भी चौदह ज्यादा है। वर्डिंग को समझो, स्टेटमेंट में पुट करो, बेसिक अप्रोच, सिंपल आंसर आपके यहाँ पे आएंगे। क्या हो गया ये 2x plus two y plus fourteen. अब ये 2x और 2x cancel हो गया, अब आप उसको लेफ्ट राइट साइड अपने कर लेना।
Four y minus two y is equal to fourteen और y क्या आ गया आपका, टू वाई आ गया आपका फोर्टीन, y आ गया आपका चौदह अपॉइंट टू यानी कि सात। Y हम लोगों ने क्या अज्यूम किया था यहाँ पे, y को हमने अज्यूम किया था गाय। तो पूछा क्या गया है यहाँ पे, नंबर ऑफ काउज ही पूछा गया है, तो नंबर ऑफ काउज हम लोगों ने निकाल दिया है सात। समझ आया? अगर आपका ये क्वेश्चन निकल गया है, आप लोगों ने कर दिया, तो आपका Mathematical Reasoning सेवेंटी परसेंट खत्म हो गया। यही क्वेश्चंस बनेंगे, यही पेपर में आएंगे। आप लोगों को बस इसी अप्रोच से वर्डिंग को समझना है, वर्डिंग को समझ के सॉल्व करना है। नेक्स्ट पे आते हैं और क्लियर हो जाएगा। If it takes two workers working separately, separately but at the same speed, two hour and forty minute to complete a particular task, about how long will it take one worker working at the same speed to complete the same task alone? अब क्वेश्चन को पढ़ो और फिर आंसर करो। पहले आप लोग अब इसको पढ़ोगे, फिर आप लोग इसको आंसर करोगे। क्या लिखा गया है यहाँ पे, मान लो, अब देखो अगर आप लोगों ने टाइम एंड वर्क कभी पढ़ा है तो आपको यहाँ पे भी बता दूं, बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो आप लोगों को लगा है टाइम एंड वर्क है, आप लोग निकालेंगे, हाँ एक वर्कर ए है एक बी है, दोनों दो घंटे चालीस मिनट में कर रहे हैं, तो कितने मिनट में ये ख़त्म करेंगे, किस तरीके से करेंगे। तो ये अब आपको मैं बताता हूँ क्या है। वर्डिंग को समझना ध्यान से, आप इसका आंसर ऐसे ही कर दोगे बिना बिना पेन उठाए। क्या लिखा गया है, दो वर्कर हैं, मान लो कोई ए है और एक बी है, अलग काम कर रहे हैं ये, but at the same speed दो घंटे चालीस मिनट इनको लग रहे हैं एक पर्टिकुलर टास्क को खत्म करने के लिए। ठीक है, about how long will it take one worker working at same speed to complete the same task alone. अब मान लो ये पूरा काम है एक, ठीक है, एक ए है वो इसको काम कर रहा है, बी है वो इतना काम कर रहा है, सेम स्पीड से काम कर रहे हैं, पूरा काम खत्म हो जाता है भाई दो घंटे में चालीस मिनट में। ए यहां से काम कर रहा है, बी यहां से काम कर रहा है, अलग अलग काम कर रहे हैं लेकिन सेम स्पीड से काम कर रहे हैं, सेम काम के ऊपर। ठीक है, अब पूछा क्या गया है, अगर एक ही वर्कर काम करेगा तो कितने घंटों में काम खत्म होगा। अब देखो सिंपल सी बात है, मान लो बी अगर चला गया है, बी काम नहीं कर रहा, तो ये सारा काम ए को करना पड़ेगा सेम स्पीड से। अगर वो सेम स्पीड से कर रहा है तो कितना टाइम इसको लगेगा खत्म करने के लिए। ए ने तो दो घंटे चालीस मिनट में अपना इतना ही काम किया ना, तो उसको दो घंटे चालीस मिनट और लगेंगे इसको खत्म करने के लिए। अब दो घंटे चालीस मिनट, दो घंटे चालीस मिनट हो गए आपके चार घंटे अस्सी मिनट, अस्सी मिनट में यानी कि ये हो गया आपका पांच घंटे बीस मिनट आपका आंसर।
अगर वीडियो में ये क्वेश्चन समझ नहीं आया, वापस से पढ़ना, वापस से करना, इसका आंसर आप लोग कर लेंगे। सेम स्पीड पे। अब देखो क्वेश्चन पे बोला क्या गया है, कई बार क्या होता है सिर्फ निकालने के लिए, मैं आपको वापस से समझा देता हूँ क्या है। मान लो ये एक काम है, ठीक है, ए ने शुरू किया यहां से, बी ने शुरू किया यहां से, दोनों की सेम स्पीड है, दोनों काम कर रहे हैं, ये काम दोनों चला रहे हैं, ए काम चला रहा है, बी काम चला रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, दोनों काम चला रहे हैं, दो घंटे चालीस मिनट टोटल टाइम लग रहा है पूरे काम को खत्म करने के लिए। बट अब ध्यान से सुनो, उन्होंने पूछा है कि सिर्फ अगर एक को ही करना हो तो कितने में। ए ने तो दो घंटे चालीस मिनट में अपना यही काम खत्म किया ना, तो उसको दो घंटे चालीस मिनट और लगेंगे ये काम भी खत्म करने के लिए। बेसिक है, सिर्फ समझने की देर है, अगर समझ आ गया तो आप इसको कर लोगे। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन के ऊपर। सोनू और उसका फ्रेंड राहुल दोनों शॉपिंग के लिए गए। सोनू के पास पांच सौ रुपए थे जबकि राहुल के पास दो सौ चालीस रुपए थे। अब क्वेश्चन क्या है, सेम है, वर्डिंग सेम है, बस आपको एक इक्वेशन बनानी है, आप इसका आंसर कर लेंगे। सोनू ने स्पेंड करे twice as much as Rahul on shopping. Now Sonu has three times as much as much money as is left with Rahul. How much money did Sonu spend? अब देखो सिंपल अप्रोच मैं आपको बताऊंगा। मान लो आप पेपर में हो, पेपर में क्वेश्चन ये आपके सामने, आपको नहीं समझ आ रहा कि इसमें क्या करना है, स्किप कर देना। पेपर के बाद आना, जब लास्ट में आपका दस पंद्रह मिनट बचे होंगे ना, सिंपल ऑप्शनल अप्रोच के ऊपर आओ। How much money did Sonu spend? Question number thirteen में आपके ऊपर पूछा गया है यहाँ पे कि सोनू ने कितनी अमाउंट को स्पेंड किया। ठीक है, ध्यान से पढ़ लो। अब ऑप्शनल अप्रोच पे अगर मैं इस पे जाऊंगा, मान लो सोनू के, अब पहले लिख लेते हैं यहाँ पे, आपको क्लियर हो जाएगा। सीधा ऑप्शनल अप्रोच पे, फिर मैं आपको दूसरा एक प्रॉपर मेथड से भी बता दूंगा कैसे करते हैं। सोनू के पास कितने रुपए थे? पांच सौ रुपए थे। राहुल के पास कितने रुपए थे? राहुल के पास थे दो सौ चालीस रुपए। ठीक है, मान लो क्या लिखा गया है, दो सौ बीस रुपए किसने खर्च किए? सोनू ने। ट्वाइस स्पेंड किए, इसका हाफ कितना हो गया? एक सौ दस। ठीक है, अब कितने बचे इसके पास? दो सौ अस्सी। इसके पास कितने बचे? एक सौ तीस। लिखा क्या गया है, Sonu has three times as much money. इसका थ्री टाइम्स अगर करते तो आंसर क्या होता होना चाहिए था? तीन सौ नब्बे। नहीं है, गलत। ठीक है, ऑप्शन नंबर वन एलिमिनेट। समझ आया? दूसरा ऑप्शन उठा लेते हैं। साठ रुपए मान लो यहाँ पे सोनू ने खर्चे हैं। ठीक है, सोनू ने कितने खर्चे हैं? ट्वाइस, यहाँ पे कितना हो जाएगा? तीस, यानी कि सोनू ने डबल खर्चे हैं, तो इसका हाफ इसने खर्चा है, क्या हो गया? चार सौ चालीस। ये क्या आ गया आपका? दो सौ दस। अब पूछा क्या गया है यहाँ पे, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो। How much money did Sonu spend, यानी कि अगर साठ रुपए खर्चे होते इसने और इसने यहाँ पे खर्चे होते इतने, तो अब यहाँ पे देखो दो सौ दस का ट्वाइस होता है क्या? चार सौ चालीस, नहीं, ये होता है चार सौ बीस।
हटा दो ऑप्शंस, नेक्स्ट पे आ जाओ, ठीक है, नेक्स्ट पे आ जाओ। चार सौ चालीस रुपये, इसका हाफ कितना हो गया? दो सौ बीस, हटाओ, कितना आया? साठ, इसका आया बीस। कितना बोला है? Sonu has three times as much money as left with Rahul. क्या इसका तीन गुना राहुल के पास बचा है? बिल्कुल हाँ। आंसर हो गया option number C. Optional approach से किया, ऑप्शन एलिमिनेट करते गए, आंसर निकाल दिया। Mathematical Reasoning के 80% क्वेश्चन आप ऑप्शन से कर सकते हैं, लेकिन इसको आप लोग क्या करें, देखो अगर मान लो आपके पास क्वेश्चन इस तरीके का है तब तो आप इसको अटेम्प्ट करो, सिंपल निकालो, निकल जाएगा। अगर पेपर में आप लोग देख रहे हैं हमारा सारे सेक्शंस बचे हुए हैं, हम लोगों को नहीं समझ आ रहा कि क्या लॉजिक है क्या नहीं, फिर इसको एंड में अटेम्प्ट करना। अब मैं आपको एक अप्रोच जो इसका प्रॉपर है उसके साथ करवा देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको हो जाए। मान लो कि यहाँ पे ही करते हैं, एक सेकेंड को यहाँ पे करते हैं इसको सॉल्व, ठीक है। अब क्या लिखा गया था यहाँ पे, सोनू के पास इतने रुपए हैं, उसके पास इतने रुपए हैं। मान लो कि भाई राहुल ने राहुल का जो एक्सपेंड, जो उसने अपने यहाँ से खर्चे हैं शॉपिंग पे, या जो एक्सपेंडिचर हुआ है राहुल का, वो हुआ है एक्स, ठीक है। वही सोनू ने कितना खर्चा है, सोनू का एक्सपेंडिचर कितना है, उससे डबल, ठीक है, इतना समझ आ गया। अब क्या बोला गया है यहाँ पे कि जो लास्ट में रिमेनिंग बचता है वो क्या है, तीन गुना ज्यादा है किससे, जो राहुल के पास अमाउंट बचती है। सिंपल सी बात है। अब टोटल कितना अमाउंट था यहाँ पे, टोटल था सोनू के पास 500, खर्चे हुए हैं उसने 2x, ठीक है। राहुल के पास कितना था, राहुल के पास था 240, खर्चे कितने हैं उसने x। ये एक इक्वेशन बनी, लेकिन कितने गुना है, तीन गुना, यानी कि थ्री से हम यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे। इसको अब आप लोग सॉल्व कर सकते हैं, आंसर आपका वही आएगा। ये आ गया आपका चार तीन बारह, छः सौ बीस माइनस थ्री एक्स, ये वहां जाएगा, एक सेकेंड, हाँ तीन सौ, इसको हम लोग क्यों ने किया तो ये आ गया आपका सात सौ बीस, और इसको आप लोग जब सॉल्व करेंगे आपकी एक्स की वैल्यू यहाँ से निकल के आ जाएगी दो सौ बीस। लेकिन पूछा क्या गया है कि कितने अमाउंट को यहाँ पे सोनू ने स्पेंड किया है, सोनू ने स्पेंड किया है टू एक्स यानी कि चार सौ चालीस, तो ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये एक्स जो आया वो आया राहुल का। तो सिंपल अप्रोच है, जिस मर्जी तरीके से आप इसका आंसर निकाल सकते हैं। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की अगर हम बात करें, एक आदमी है उसके पास चार सौ अस्सी जो has four eighty in the denomination of one rupee, five rupee notes, ten rupee notes. The number of notes of each denomination is equal. What is the total number of notes that he has? अब देखो ये क्वेश्चन बहुत बार आते हैं पेपर में, पूछा जाता है कि एक इंसान के पास कॉइन्स हैं, एक रुपए के इतने हैं, इनकी ratio one is to three is to five है। सिंपल लॉजिक के साथ इसको करेंगे। देखो मान लो इंसान के पास है एक्स नंबर ऑफ नोट्स, इन्होंने क्वेश्चन आसान कर दिया कि डिनोमिनेशन सबकी इक्वल है। अब वन रुपी नोट किया, आप देखो कितनी वैल्यू होगी, x into one plus x, x note होंगे उसके बाद कितने रुपए के, पांच रुपए के, और उसके बाद भाई एक्स नोट है कितने रुपए के, दस रुपए के। टोटल वैल्यू इसने यहाँ पे हमें बोली हुई है कितनी है, चार सौ अस्सी। सॉल्व करो, x plus five x plus ten x किसके बराबर, चार सौ अस्सी के बराबर। दस पाँच पंद्रह एक सोलह एक्स किसके बराबर, चार सौ अस्सी के बराबर। एक्स किसके बराबर, एक्स हो गया आपका किसके बराबर, यहाँ से इसको सिंपल आप लोग जब कैंसिल आउट करोगे तो वो हो गया तीस रुपए के बराबर। अब यहां पे देखो क्या पूछा गया है, पूछा गया है टोटल नंबर ऑफ नोट्स जो उसके पास है। ध्यान से क्वेश्चन पढ़ना, मैंने आपको बताया ना बहुत बार हम क्वेश्चन निकाल देंगे, हमने तीस निकाल दिया, यहां तक पूरा क्वेश्चन सही है। ऑप्शंस में देखो कि कहीं पे तीस नहीं है। पूछा क्या गया है, टोटल नंबर ऑफ नोट्स कितने हैं, तो उसके बाद तीस दस रुपए के, एक रुपए के नोट है, तीस पांच रुपए के नोट है और तीस आपके दस रुपए के नोट है। टोटल नोट हो गए नब्बे। ये Mathematical Reasoning है। कई बार आपको यहाँ पे क्वेश्चंस को फ्रेम कर दिया जाएगा कि उसके बाद एक रुपए के जो है कॉइन्स हैं कितने हैं, एक रुपए के, पांच रुपए के, दस रुपए के कॉइन्स हैं, अब तो बीस के भी आ गए हैं। आपके पास कॉइन्स हैं इस रेशो में, एंड में बोल देगा टोटल वैल्यू इतनी है, बताओ कितने कितने वो इसमें टोटल हो गए। तो सिंपल इक्वेशन बनानी है आपको, आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं। हाँ, सुमित एंड अमित, मेरा नाम आया यहाँ पे, चलो बात करेंगे। क्या लिखा गया है, एजेस, जो प्रॉब्लम ऑफ एजेस आपके पेपर में कई बार डायरेक्ट टॉपिक है, उस पर भी बात करेंगे। सेम लॉजिक बनता है। क्या लिखा गया है, ratio of present age of Sumit and Amit are in the ratio of three to four. अब देखो मैं आपको बताता हूँ क्या करता था मैं, मैं सिंपल इसको लिख लेता हूँ इसी फॉर्म में। रेशियो दी गई है, एग्जैक्ट हमें पता नहीं है, इसके साथ आ जाएगा three x upon four x. If the age of Sumit twenty year hence, hence मतलब बाद में, कितनी हो जाएगी, sixty two years. Simple logic दे दिया है। आज की डेट में कितनी एज है, थ्री एक्स, बीस साल बाद उसने कितनी बोल दी है, क्या हो जाएगी, सिक्सटी टू ईयर्स। सिंपल यहां से एक्स निकल आएगा, सिक्सटी टू माइनस ट्वेंटी ये आ गया फोर्टी टू, एक्स आ गया यहाँ पे आपका वन, एक एक्स आ गया आपका यहाँ पे फोर्टीन। अब पूछा क्या गया है, देखो पूछा क्या गया है, ध्यान से पढ़ना। प्रेजेंट एज पूछी है अमित की, अमित की एज कितनी है, four x, four into fourteen, चार चार सोलह, फिफ्टी सिक्स ईयर्स। ये तो प्रॉब्लम ऑफ एजेस भी कई बार आपका Mathematical Reasoning में आ जाता है। पता है किस फॉर्म में आता है, मैं आपको बताता हूँ। जैसे आपको बोला होगा कि सुमित की एज अमित की एज से डबल थी जब ये पांच साल का था अमित, और आपसे पूछ लिया जाएगा पचास साल का जब अमित होगा तब उसकी एज क्या होगी। अगर डबल था तो कितनी एज थी, दस साल, यानी कि पांच साल बड़ा था। यहाँ पे पांच साल पचास की एज के बाद उसकी फिफ्टी फाइव होगी। बहुत सारे बच्चे उसको फाइव फिफ्टी इंटू टू करके सीधा हंड्रेड कर देते हैं। ये आपका यहाँ पे जो ट्रिक क्वेश्चंस बनते हैं ना वो ये बनते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा दिमाग खोल के आंसर करना। नेक्स्ट पे आते हैं। <coughs> सॉरी, हाँ जी, देखो अब क्या क्वेश्चन पूछा गया है। एक कंपनी है जिसमें साठ परसेंट वर्कर्स मेल हैं। If the number of female worker in the company is 800, what is the total number, what is the number of male workers in the company? अब देखो बहुत बेसिक क्वेश्चन है, इसको डिस्कस करना भी अपने आप में ही एक वो होगा। आपका जो पेपर में है ना परसेंटेज का चैप्टर, उसका सबसे इजी क्वेश्चन इसको माना जाता है। अगर मेल वर्कर कितने हैं, देखो मेल वर्कर अगर आपके साठ परसेंट हैं तो फीमेल वर्कर सिंपल सी बात है कितनी हुई, चालीस परसेंट। चालीस परसेंट अगर आपकी किसके बराबर है, आठ सौ के बराबर। तो ऑब्वियस सी बात है अगर आप इसको निकालोगे तो टोटल कितना हो गया, टोटल आ गया दो हज़ार। अब ये मैं आपको वो बता रहा हूँ जिस स्पीड से हम लोग मैथ करते थे वो बहुत सारे बच्चों को ये नहीं समझ आएगा, तो आप इसको आराम से सॉल्व करना, मैं नहीं समझाऊंगा इसको, ठीक है। वापस से परसेंटेज का लेक्चर देखना, जो शुभम सर वगैरह सबने पढ़ाया हुआ है। कितना आ गया टोटल, आ गया भाई दो दो हजार। मेल वर्कर पूछे हैं साठ परसेंट कितना होगा इसका, बारह सौ। इस पर डिस्कशन करना भी मैं सही नहीं मानूंगा। तो बेसिक क्वेश्चन था। नेक्स्ट पे आओ, ये क्वेश्चन काफी अच्छा है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है एक। अगर आप इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ोगे आप लोग इसमें भी कंफ्यूज हो जाओगे। इसको आप लोग बस ध्यान से पढ़ो क्या लिखा है। एक फ्लावर है, मान लीजिए एक बास्केट है, फ्लावर को हमने वहां पे रखा, वो हर एक मिनट के बाद क्या हो जाता है, डबल। मान लो मैंने एक रखा है, वो एक मिनट के बाद दो हो जाएगा, दो मिनट के बाद चार हो जाएगा, चार मिनट के बाद आठ हो जाएगा, आठ के बाद सोलह हो जाएगा, सोलह के बाद बत्तीस हो जाएंगे। अब क्या बोला गया है, अब इन्होंने बोला है कि जो ये पूरी बास्केट है ये कंप्लीट हो जाती है। पहले आप इसको पॉज करके एक बार जरूर आंसर लिखना, फिर हम इस पर बात करेंगे क्या आंसर होगा इसका। तो क्या लिखा गया है कि मान लो ये पूरी बास्केट जो है ये फ्लावर से फुल हो जाती है कितने मिनट के बाद, तीस मिनट के बाद, ठीक है। अब पूछा है कि कितने मिनट में वो ये वन फोर्थ होगी। अब यहाँ पे बहुत बच्चे बहुत दिमाग लगाएंगे और ये एक्चुअल में Mathematical Reasoning का क्वेश्चन अगर मैं बोलूं तो ये बनता है जो कि कंफ्यूज करता है अगर आपने नहीं पढ़ा होगा ना। अब कितने मिनट में ये वन फोर्थ को बास्केट को फिल कर देगी फ्लावर्स के साथ, मुझे बताओ। अगर पूरी बास्केट फिल हो जाती है तीस मिनट में, चलो बताओ इसका आंसर क्या होगा, देखते हैं फिर यहाँ पे।
देखो अब क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो, स्टार्टिंग की पहली लाइन क्या लिखी है, the flowers kept in a basket doubles in every 1 minute. मान लो ये आपकी बास्केट है, ये कोई आपकी आ गई फुल होने की एक लिमिट, ये आपकी बास्केट फुल हो गई, ठीक है। अभी के लिए बास्केट में सिर्फ आपको फूल ही फूल दिख रहे हैं, ये बास्केट आपकी फुल है। हर एक मिनट में क्या बोला है यहाँ पे, क्या हो जाती है डबल, यानी कि 30 मिनट में ये डबल हो गए। तो मेरे को एक चीज बताओ, 29 मिनट में क्या होगी? अगर फुल हो जाती है 29 मिनट में ये आधी होगी, समझ आया? ठीक है, ये आधी थी तभी एक मिनट बाद ये डबल हो गई। और 28 मिनट में ये क्या थी? 28 मिनट में ये 1/4 थी। समझ आए क्या कहने का मकसद है? देखो 28 मिनट में ये 1/4 थी, डबल हुआ तो क्या हो गई, आधी भर गई, फिर डबल हुआ तो ये पूरी भर गई, भर गई। तो आंसर होगा इसका 28 मिनट। ये याद रखना। ये, ये क्वेश्चंस थे जो आपको एग्जाम में सोचने में मजबूर कर देंगे। आज का लास्ट क्वेश्चन, क्या मैं आपको ये होमवर्क दूं, क्योंकि क्वेश्चन काफी बड़ा है लेकिन ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, तो ये मैं आज आपको देता हूं होमवर्क। नहीं समझ आएगा कमेंट बॉक्स में लिखना, अगर ऐप पे देख रहे हो इस लेक्चर को तो इसको आप हमारे फेसबुक ग्रुप पे पोस्ट कर देना, वहां पे आंसर मिल जाएगा, नहीं तो मैं ही आपको इसका आंसर बता दूंगा। अब ये क्वेश्चन क्या है, बहुत अच्छा है, ये भी ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। कुछ बर्ड्स हैं जो दो ब्रांचेस में बैठ रही हैं, ए और बी में। A one bird of branch A fly away and sit on branch B, then the number of birds in both the branches will become equal. But if a bird from branch B flies and sit on the branch A, then the number of birds of branch A is double of branch B. अब पूछा क्या गया है यहाँ पे कि बताओ कि कितनी बर्ड्स हैं जो एक ब्रांच में बैठी हैं बिगिनिंग में। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप लोगों को यहाँ पे सोचना पड़ेगा तो ही आप इसका आंसर करोगे। तो ये लास्ट क्वेश्चन था आप लोगों का होमवर्क, आराम से सोचना फिर आंसर करना। और ये जो क्वेश्चंस हमने आज डिस्कस किए हैं, जो आप लोग बहुत देर से कह रहे थे Mathematical Reasoning में पढ़ना क्या है, वो मैंने आपको यहाँ पे सारा बता दिया है। I hope अब आपको यहाँ पे पेपर में क्वेश्चन अगर इस तरीके से एग्जामिनर कंफ्यूज करने की कोशिश करेगा तो अब आप लोग यहाँ पे नहीं होंगे, क्योंकि मैक्सिमम कंसेप्ट जो क्वेश्चंस बनते हैं जिस तरीके के बनते हैं मैंने यहाँ पर सारे डिस्कस कर दिए हैं। तो अभी के लिए आप लोग इजाजत दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और साथ में अगर आप लोगों को एक कंपाइल्ड वे में कोर्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है इन सभी के, आप लोग इनको कर सकते हैं, या फिर आप लोग TRIPLE S ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं डायरेक्ट प्ले स्टोर से, आप लोगों को वहां पे मिल जाएगी। और अगर आप लोग जम्मू में हैं, आप हमारी लाइब्रेरी आना चाहते हैं तो आप लोग आ सकते हैं। आज के लिए इजाजत दीजिए। जो मैंने आपको कहा था कि इस सेक्शन में 20 में से 20 नंबर आएंगे, तो वो आपको मैं आज भी कंफर्म कर देता हूँ, ठीक है। Bye bye, take care, all the best. मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए इजाजत दीजिए। Have a nice day, bye bye, take care.